प्रिय छात्रों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel पे। छात्रों तो आज का मेरा टॉपिक है यानी कि गुणनखंड, ठीक है। क्लास एट का जो चैप्टर होता है हमारे सुगम गणित हो या यानी कि B T B C N C R T जो भी किताब हो, उस सभी में एट नंबर चैप्टर है। क्लास एट का एट नंबर चैप्टर जो है वह क्या कहता है, यानी कि गुणनखंड हमको कहता है, ठीक है, कि गुणनखंड बनाए और सर्वसामिका के प्रयोग से। यह सर्वसामिका नाम इसमें दिया हुआ है कि गुणनखंड या बीजीय व्यंजक सर्वसामिका का भाग, ठीक है। सर्वसामिका का भाग, इसका मतलब यही होता है कि बीज बीजगणित को हम सर्वसामिका इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। क्लास एट में सर्वसामिका नाम काफ़ी फेमस आपको लग रहा होगा, तो यह सर्वसामिका नाम कोई अलग नहीं है, यह बीजगणित को ही नाम को इसमें सर्वसामिका कहा गया है, चाहे वह फार्मूला के रूप में हो। तो सर्वसामिका में ज़्यादातर यही किया गया है कि फार्मूला के रूप में इसको व्यथित किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या कहा है कि सार्वगुणनखंड ज्ञात करें, ठीक है। सार्वगुणनखंड ज्ञात करें तो सार्वगुणनखंड के बारे में हमको क्या कहा है कि सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हमको यह दिया हुआ है कि बारह ए स्क्वायर कॉमा पंद्रह ए बी स्क्वायर, यानी कि बारह ए स्क्वायर बी कॉमा पंद्रह ए बी स्क्वायर, तो इसका क्या कहा है कि सार्वगुणनखंड ज्ञात करें, ठीक है। सबसे पहले तो गुणनखंड के बारे में हम लोग समझते हैं कि गुणनखंड होता क्या है। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि क्लास eight, class nine, class ten, class seven, six से लेकर के हम सुगम गणित और एनसीईआरटी का किताब हम चला रहे हैं, ठीक है। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी चैप्टर में कोई भी क्लास का टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। अदरवाइज मेरा एक अलग यूट्यूब चैनल है एवरेस्ट स्टडी, ठीक है, एवरेस्ट स्टडी। अगर आपको चाहिए उस चैनल का लिंक तो आपको जो है ना इस वीडियो को बगल में जो मेरा यानी कि Everest coaching centre का जो लोगो दिख रहा है उस पर क्लिक कीजिए, आपको नीचे आ जाएगा। उसी वक्त जो होम पेज खुलेगा उसी में आपको नीचे आ जाएगा एवरेस्ट स्टडी का, ठीक है। तो उससे भी आप जा कर के क्लास नाइन और क्लास टेन का वहाँ पे स्पेशली क्लास चलता है, ठीक है। तो उस पर से भी आप जा कर के देख लेते हैं, ए टू जेड सब्जेक्ट का चलता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि गुणनखंड क्या होता है, ठीक है। गुणनखंड को सबसे पहले इसको दो नामों से मिलकर के यह बना हुआ है। सबसे पहला क्या कि एक तो गुणन, गुणन, गुणन का मतलब गुना, और दूसरा का क्या खंड, खंड, यानी कि पहला गुना और दूसरा का खंड, गुना का जो खंड कर देगा उसी को हम क्या बोलते हैं, गुणनखंड। यानी कि छोटी छोटी गुना को उसको भी छोटी छोटी रूप में ला करके खंड कर देगा उसी को हम बोलेंगे गुणनखंड। और इसमें सबसे पहला कहा है कि सार्वगुणनखंड ज्ञात करें। तो सबसे पहला क्वेश्चन को देखिए, क्लास एट का सुगम गणित का हो या एनसीईआरटी का हो, फिर से एक बार हम बताते हैं, यह दोनों में आपको यह क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है, एट नंबर चैप्टर में, ठीक है, एट ए में, एट दशमलव एक में यानी कि आपको देखने को मिलेगा। तो इसको हम कैसे हल करेंगे कि बारह ए स्क्वायर और पंद्रह ए बी स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्वेश्चन एक का यहाँ पे हल हम करके यानी कि आंसर अब हम बनाते हैं कि बारह ए स्क्वायर बी और पंद्रह ए बी स्क्वायर है ना, तो इसको ऊपर नीचे लिख लेंगे। पंद्रह ए बी, बारह ए स्क्वायर बी और पंद्रह ए बी स्क्वायर। यहाँ पर जो यह दिख रहा है यह क्वेश्चन सेकेंड है, ठीक है। यदि आपको यह समझा देते हैं और अंत तक आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। और दूसरा का क्वेश्चन को आपको बना करके हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से आपको बताना है, ठीक है। तो क्या कहा है कि बारह ए स्क्वायर बी और पंद्रह ए बी स्क्वायर, तो यहाँ पर सबसे पहले बारह ए बी स्क्वायर को यहाँ पर लिखिए, बारह ए बी स्क्वायर को अलग लिखिए। अब इसको गुणनखंड तोड़िए। गुणनखंड तोड़ने का मतलब क्या होता है कि हम लोग इसमें भाग देते हैं, इसका साधारण रूप को निकालते हैं। तो बारह को सबसे पहले बारह में क्या कॉमन लेंगे, दो लेंगे तो कितना हो जाएगा छः ए बी स्क्वायर। फिर यहाँ पर छः में क्या कॉमन लेंगे, यानी कि छः में कितना से भाग देंगे तो दो से देंगे तो कितना आ जाएगा तीन ए बी स्क्वायर। फिर यहाँ से तीन कॉमा ले लेंगे, यानी कि तीन से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा ए बी स्क्वायर। फिर यहाँ से जो ए है तो यह मेरा ए कॉमा ले लेंगे तो क्या बचेगा बी स्क्वायर। फिर यहाँ से बी स्क्वायर है, एक बी कॉमा ले लेंगे यानी कि एक बी से भाग देंगे तो मेरा बच जाएगा एक बी, ठीक है। इसको हम साधारण भाषा में बोलते हैं लघुत्तम करना, ठीक है। लघुत्तम ये होता है कि यहाँ पर जो रहता है उसको हम बाहर वाले से भाग देते हैं, सबसे लोअर अंक यानी कि सबसे कम अंक वाले दो से भाग देते हैं। उसके बाद दो से जब नहीं लगे तो हम तीन से भाग देते हैं, क्योंकि तीन में यहाँ पर नहीं लगा है दो से तो हम तीन से भाग दिए हैं। उसके बाद देखिए मेरा पंद्रह ए बी स्क्वायर है ना, तो यहाँ पर फिर हम लिखेंगे पंद्रह ए बी स्क्वायर। इसको भी हम लघुत्तम की तरह गुणनखंड तोड़ेंगे, ठीक है। लघुत्तम की तरह गुणनखंड जो तोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना से लगाएंगे, तीन से, क्योंकि दो से तो लगेगा नहीं, विषम संख्या है तो तीन से लगाएंगे तो कितना हो जाएगा पाँच ए बी स्क्वायर। फिर पाँच से लगाएंगे तो कितना हो जाएगा ए बी स्क्वायर। फिर जब ए है यहाँ पर तो ए से जब भाग देंगे तो क्या बचेगा बी स्क्वायर। फिर बी स्क्वायर में जब बी से भाग देंगे तो क्या बचेगा, केवल बी बचेगा, ठीक है। यह मेरा आ गया इसका गुणनखंड, ठीक है। इसका मेरा यह दोनों का अलग अलग गुणनखंड आ गया। अब इसको देखिए यहाँ पर कैसे लिखेंगे और इसको यहाँ पर कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर बारह ए बी स्क्वायर के ए स्क्वायर बी के सामने में हम यानी कि बराबर देंगे और क्या लिखेंगे कि सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या गुना में आया है। तो दो गुना दो गुना तीन, तो यहाँ पे लिख देंगे दो गुना दो गुना तीन गुना ए गुना बी गुना बी। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है, ए स्क्वायर बी है, ए स्क्वायर बी है, ए स्क्वायर बी है, तो यहाँ पे हम ए स्क्वायर बी किए हैं, तो ए जब कॉमा ले लिए ना तो मेरा क्या बच गया, ए बी, ठीक है। ए जब कॉमा ले लिए तो मेरा क्या बच गया, ए बी, और फिर यहाँ से बी कॉमा ले लिए तो मेरा क्या बच गया, ए बच गया, ठीक है। यानी कि बी कॉमा ले लिए हैं तो मेरा क्या बच गया, ए बच गया, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, बारह ए स्क्वायर बी है तो यहाँ पे हम बारह ए बी स्क्वायर लिख दिए थे, जो कि होगा क्या, बारह ए स्क्वायर बी, ठीक है। अब यहाँ देखिए बारह ए स्क्वायर बी को जब तोड़े हैं तो दो गुना दो गुना तीन गुना ए गुना बी गुना ए आया है, ए गुना बी गुना ए, ठीक है, ए गुना बी गुना ए आया है। उसके बाद जब पंद्रह ए बी स्क्वायर को तोड़े हैं तो कितना आया है, तीन गुना पाँच गुना ए गुना बी गुना बी। क्या लिखेंगे, तीन गुना पाँच गुना ए गुना बी गुना बी। अब देखिए क्वेश्चन को सबसे पहले हम ध्यान से इसको पढ़ेंगे। सार्वगुणनखंड, सार्वगुणनखंड के मतलब यह दोनों में जो सम्मिलित गुणनखंड है, यानी कि यह जिसका खंड जो दोनों में जो एक रंग आया है वही इसका मेरा आंसर हो जाएगा। जैसे, जैसे यह दोनों में सम्मिलित रूप से सम्मिलित अंक, जैसे बराबर बराबर अंक, जैसे इसमें दो है इसमें दो नहीं है तो यह दो को छोड़ देंगे, यहाँ भी दो है इसमें तो दो है ये नहीं है, यह दोनों दो को छोड़ देंगे, यहाँ एक तीन है और यहाँ भी एक तीन है, तो इसका मतलब सार्वगुणनखंड में जो इसका आंसर आएगा एक तीन आएगा। और सबसे पहले उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर केवल एक ए है, यहाँ भी एक ए है, तो एक ए यहाँ पे लिखा जाएगा। यहाँ पर एक बी है तो यहाँ भी क्या है, एक बी है, तो यहाँ पर बी लिखा जाएगा। यहाँ पर ए है लेकिन यहाँ पर ए नहीं है, बी है, तो वही गुणनखंड इसका आंसर होगा सार्वगुणनखंड में, जो दोनों में समान समान अंक आ रहा है, यानी कि दोनों में बराबर बराबर अंक आ रहा है। तो दोनों में बराबर क्या क्या अंक आया है, तीन ए और बी, क्या हो जाएगा इसका आंसर, थ्री ए बी, तीन ए बी इसका आंसर हो जाएगा। फाइनली आंसर इसका क्या हो जाएगा, तीन ए बी। अब दूसर का देखिए, दूसर का क्वेश्चन क्या कहा है कि गुणनखंड करें। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन इसको हम बना दिया, अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइए, और यदि आ गया है तो चलिए अब दूसर के क्वेश्चन को बनाते हैं और वीडियो को अंत तक देखते चलिए, ठीक है। क्या कहा है, गुणनखंड करे। गुणनखंड करे का मतलब इसका गुणनखंड ज्ञात करे। गुणनखंड ज्ञात करे का मतलब जैसे इसका लघुत्तम अलग अलग किए हैं तो इसमें जब प्लस दे दिया है इसका मतलब यह एक पद और एक पद, दो पद का यह गुणनखंड है, ठीक है। तो इसको दोनों को हम अलग अलग नहीं करेंगे, यहाँ पर हम क्वेश्चन को लिखेंगे आठ एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स है ना। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको गुणनखंड तोड़ते हैं, ठीक है। इसको गुणनखंड तोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, इस दोनों में कौन सा अंक कॉमन दिख रहा है। कॉमन का मतलब जो इस दोनों में ऐसा कौन सा अंक है सर्व यानी कि गुणनखंड जो दोनों को भाग कर देगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक्स स्क्वायर है और एक्स है, तो आपकी मर्जी पहले एक्स का ले लीजिए या पहले अंक का कर लीजिए। तो हम पहले एक्स का ही इसमें कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक एक्स से, क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर है और इसमें केवल एक एक्स है, एक एक्स से भाग देंगे तो क्या बचेगा, आठ एक्स एक एक्स इसमें से कॉमन आ गया, इसीलिए एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पर केवल एक एक्स बचेगा। और फिर प्लस में बारह एक्स था, एक एक्स कॉमा चले आया तो यहाँ पर केवल क्या बचेगा, बारह, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इससे भी कुछ यानी कि सर्व गुणनखंड यानी कि यह दोनों में से मिल करके कुछ कॉमन यानी कि भाग होने वाला है, तो यहाँ पे होने वाला है दो से, तो कितना हो जाएगा चार एक्स प्लस छः। फिर यहाँ पे देखिए यह दोनों में से मिल करके कुछ और अंक से भाग होने वाला है, तो यहाँ पे हम देंगे तो आपको पता लग रहा होगा कि दो में चार से भी भाग लगता है, दो में छः से भी भाग लग जाता है, तो यानी कि दो से भाग लग जाता है, तो दो से दो जब दो कॉमन लिए तो कितना बच जाएगा, दो एक्स कॉमा बच जाएगा, और प्लस में छः में जब दो से भाग लग जाएगा तो तीन बचेगा। अब एक्स क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि इसमें एक्स नहीं है, और जो संख्या यानी कि जो भी एक्स हो, चाहे वाई हो, चाहे जेड हो, चाहे कोई भी अंक हो, ठीक है, अगर यह दोनों में नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब इसमें से हम कॉमन नहीं लेंगे। अब देखिए इसमें जो गुणनखंड प्लस माइनस जब दो चर का दे, जो दो पद का दे दे, तीन पद का दे दे, चाहे चार पद का दे दे, तो आप देखते रहिएगा कि जब क्या है यानी कि जो दोनों में जो कॉमन आएगा वही को कॉमन लेना है, अन्यथा अलग अलग को कॉमन नहीं लेना है, ठीक है। अब देखिए जो बाहर में है जो तीनों, इसको एक जगह गुना कर दीजिए, कितना आया है, दो दूना चार और एक्स, यहाँ पे लिख दीजिए दो दूना चार एक्स कॉमन आया है, ठीक है। चार एक्स को यानी कि हम क्या किए हैं, भाग दिए हैं, तो मेरा अंतिम में कितना बच गया, दो एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पर लिख दीजिए दो एक्स प्लस थ्री, यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। यह क्या हो गया, इसका आंसर हो गया, फाइनली इसका आंसर हो गया। अब देखिए अब जो यह आपको जब कंप्लीट हो गया, यदि समझ में नहीं आया है तो आप हमें ज़रूर बताइए कि सर जो गुणनखंड करे इसका फिर से बताइए, और अगर समझ में आ गया है तो यानी कि सेकेंड नंबर क्वेश्चन को बना करके आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से बनाइए, बताइए, ठीक है। प्लीज़ आप इतना ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम भी काफ़ी मेहनत करके वीडियो को बनाते हैं और हम यही सोचते हैं कि हमारे बनाए हुए वीडियो से किसी को फ़ायदा हो सके, ठीक है। अब देखिए तीन नंबर क्वेश्चन क्या कहा है, यह तीन नंबर क्वेश्चन को और चार नंबर क्वेश्चन का एक रंग रूप है, ठीक है। इस दोनों में से किसी एक को अभी हम आपको बनाकर बताते हैं। यहाँ पर देखिए इसमें चार गो पद दिया हुआ है, कितना, एक दो तीन चार, चार पद दिया है। तो चार पद वाला में हम क्या करेंगे, उसमें दिया हुआ है तीन नंबर क्वेश्चन में आपको देखने को मिला होगा, यदि बुक होगा सुगम गणित का तो देखने को मिल गया होगा कि उसमें ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। तीन नंबर में ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, तीन नंबर क्वेश्चन में, तीन नंबर क्वेश्चन के अधीन में कि इसका जो है ना गुणनखंड ज्ञात करे, ठीक है, गुणनखंड निकाले। तो इसका गुणनखंड कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या करना है, दो दो का ग्रुप बना देना है, M square plus M N का एक अलग ग्रुप बना देना है और minus seven M minus seven N का अलग ग्रुप बना देना है। इस दोनों में से देखना है कि इस दोनों में से मेरा कॉमन कौन सा अंक आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए एम और एम, M square plus M N है ना, इस दोनों में से मेरा कौन सा अंक कॉमन है, तो यहाँ पर से मेरा एम कॉमन है, तो यहाँ पर हम क्या ले लेंगे, एम कॉमन ले लेंगे। यानी कि दोनों में जो अंक दिखेगा उसको हम क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे, यानी कि उस अंक से हम भाग दे देंगे, ठीक है। कॉमन लेने का मतलब ही होता है कि भाग देना। तो जब हम केवल एक अंक एक एम से भाग देंगे तो मेरा क्या एम स्क्वायर है, तो यहाँ पर एक एम मेरा बच जाएगा और प्लस में कितना बच जाएगा, एम तो यहाँ पर भाग दे दिए, यानी कि एम यहाँ से निकल गया, यहाँ पे आ गया, तो केवल यहाँ पर एन बच जाएगा। केवल यहाँ पे क्या बच गया, एन बच गया, यानी कि एम जब कॉमा लिए तो इसमें से क्या बच गया, एम प्लस एन। अब यहाँ देखिए इस दोनों में आपको कौन सा अंक कॉमन लग रहा होगा, तो आप थोड़ा माइंड को यानी कि घुमाइए। हमारे पास भगवान इसीलिए दिमाग दिए हुए हैं क्योंकि इसका हम यूज कर सके, ठीक है। जब इसका यूज नहीं करते हैं तो वह मेरा कोई पैसा थोड़ी ना देंगे भगवान जी के पास। यदि हम ऊपर यदि हमारा देहांत हो जाएगा, स्वर्गवास हो जाएगा, तो यदि हम ऊपर जाते हैं तो क्या इस मेरा माइंड अगर बचा हुआ रहेगा तो उसका हमको पैसा मिलेगा? नहीं पैसा मिलेगा। यहाँ पर है तब तक जितना हो सके, जितना अधिक से अधिक आप दिमाग का खर्चा करने का सोचिए, उतना आपके हक में अच्छा रहेगा, ठीक है। आप दिमाग पर जोर डालिए, दिमाग को कुछ समझिए, ठीक है। इससे कुछ यानी कि लेने का कोशिश कीजिए, ठीक है, यानी कि इसको कुछ सिखाने का भी कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसमें यानी कि मेमोरी पावर डालिए कि यानी कि माइनस सेवन एम है और माइनस सेवन एन है, दोनों में कॉमन क्या है, तो आप इस प्रकार पाइएगा कि एक तो माइनस दोनों में दिख रहा है तो माइनस यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोनों में सात सात दिख रहा है तो यहाँ पर हम सात कॉमन ले लेंगे। जब माइनस सात कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा, यहाँ पर एम बच जाएगा। और यहाँ पर देखिए माइनस यहाँ से कॉमन आ चुका है, तो जब माइनस रहेगा और यहाँ पर माइनस कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पर बीच में क्या हो जाएगा, प्लस, और यहाँ से सात कॉमन आ गया, बच क्या गया, केवल एन, तो यहाँ पर एन हो जाएगा। अब देखिए इतना आ गया। और एक बात देख लीजिएगा कि दोनों कोष्ठ के अंदर में जो आप कीजिएगा ना, चार गो अंक वाला में दोनों कोष्ठ के अंदर में जो कीजिएगा, यह दोनों सेम टू सेम होना चाहिए, यानी कि दोनों बराबर होना चाहिए। तो इसमें दोनों बराबर आ गया, बीच वाला दोनों बराबर आ गया हुआ है। अब क्या हो जाएगा, जो बाहर वाले है ना, जो बाहर में इस कोष्ठ के भी बाहर जो है और यहाँ पर इस कोष्ठ के भी जो बाहर है, यह दोनों को एक जगह आप लिख दीजिए। क्या है, एम माइनस सात है ना, यहाँ पर लिख दीजिए एम माइनस सात, एक जगह एम माइनस सात को लिख दीजिए। और जब देखिएगा कि दोनों कोष्ठ के अंदर में आपका सेम टू सेम यानी कि बराबर बराबर अंक आया हुआ है, तो इसके बदले में कहीं पे एक ही अंक लिखिए, या तो इस वाले को लिख दीजिए, नहीं तो इस वाले को लिखिएगा, दोनों को लिखिएगा, बात बराबर होगा। यहाँ पर क्या लिख दीजिए, एम प्लस एन, ठीक है। और इस प्रकार आप देखिएगा कि यह इसका आंसर हो गया। मात्र दो लाइन का आंसर है और इसको समझने में थोड़ा सा तकलीफ तो होता ही है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए, आपको हंड्रेड परसेंट इसका है जो समझ में आ जाएगा। अब देखिए कि इसमें क्या कहा है कि सर्वसामिका के प्रयोग पर गुणनखंड।
सर्वसामिका के प्रयोग पर गुणनखंड, तो आपको पिछले वीडियो में भी हम आपको बता चुके हैं कि सर्वसामिका क्या होता है, सर्वसामिका से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे किस प्रकार किए जाते हैं। तो सर्वसामिका का मतलब होता है कि यानी कि उसका एक फार्मूला होता है, यानी कि बीज गणित का यह फार्मूला जो होता है उसको हम सर्वसामिका के फार्मूला कहते हैं। और सर्वसामिका के प्रयोग पर जब भी गुणनखंड देगा ना, इसका मतलब हमको बीज गणित का जो वह सर्वसामिका का जो फार्मूला होता है ना, तो वह दो फार्मूला के ऊपर में आधारित रहेगा। एक तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और एक रहेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। यह दोनों फार्मूले के ऊपर आधारित यह प्रश्न रहते हैं। इसी को तोड़ करके हमको ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में कन्वर्ट कर देना है। तो इसको टूटा हुआ क्या रहता है, तो इसका फार्मूला जो है A square plus two A B plus B square, यानी कि यह जो लिखा होगा मेरा यहाँ पर, या तो A square plus two A B plus B square लिखा रहता है, नहीं तो क्या लिखा रहता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला मेरा क्या होता है कि A square minus two A B plus B square, ठीक है। या तो यह वाला लिखा रहता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर जो होता है A square plus two A B plus B square, नहीं तो रहता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square रहता है, ठीक है। तो यहाँ देख लीजिए सर्वसामिका के प्रयोग पर गुणनखंड, तो इसके हम प्रयोग पर बैठा करके देखेंगे कि यह रूल मेरा फॉलो कर रहा है इसको, कि यह रूल मेरा यह फॉलो कर रहा है, यह दोनों में से कौन सा रूल फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए सेम टू सेम डिजिट है, A square plus two A B plus B square, यहाँ पर केवल प्लस में फर्क है, यहाँ पर केवल माइनस है, तो यानी कि प्लस और माइनस का फर्क है। और केवल प्लस अगर दिख जाए तो इसका मतलब हम समझेंगे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप का है, और माइनस दिख जाए तो हम समझेंगे कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर का रूप का है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यह इसमें दोनों जगह प्लस है, इसका मतलब यह इसके रूल को फॉलो कर रहा है, और यहाँ पर एक जगह माइनस है, इसका मतलब यह जो है इसके रूल को फॉलो कर रहा है। अब देखिए दोनों इस रूल को फॉलो कर रहा है, इस दोनों को हम बनाएंगे कैसे। तो यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर दिख रहा है, इसका मतलब जो सबसे पहला अंक दिखेगा वह हमारा किसी भी अंक का स्क्वायर रहेगा। किसी भी अंक का स्क्वायर का मतलब यहाँ पर भी जो होगा ना वह किसी अंक का स्क्वायर रहेगा। जैसे यहाँ पर किसका स्क्वायर है, ए का स्क्वायर है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि ए स्क्वायर, ठीक है। और बीच में क्या है, प्लस टू ए बी, तो बीच वाले को हम बाद में लिखेंगे, प्लस टू ए बी को बाद में लिखेंगे। और फिर अंत वाला मेरा क्या कहा है कि बी स्क्वायर कहा है ना, तो इस अंत वाले को देखेंगे कि यह बी कितना का स्क्वायर होता है, यानी कि यह जो अंत वाला है यह कितना का स्क्वायर होगा। तो यह अंत वाला कितना का स्क्वायर होगा, तो नौ का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस नौ का स्क्वायर कितना होगा, नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, इक्यासी। सर्वसामिका का यह गुणनखंड है। एक दूसरा गुणनखंड आता है डायरेक्ट रूप का गुणनखंड, उसको भी हम अलग से देखेंगे, उसको भी हम बनाएंगे, ठीक है। यह सर्वसामिका का गुणनखंड है, इसीलिए ऐसे हम बना रहे हैं। और प्लस में बीच का क्या बच गया है, टू ए बी, यहाँ देखिए तो टू ए बी जब इसको करते हैं तो टू इंटू ए का मान क्या है, ए हो गया, और बी का मान क्या है, नौ है, तो यहाँ पर नौ लिख दिए। अब देखिए तो गुना करके जो यहाँ पे अठारह ए आ रहा है कि नहीं, तो गुना करिए तो नौ दूनी क्या इतना हो गया, अठारह हो गया, और ए गुना हो गया अठारह ए हो गया। इसका मतलब जो है यह कौन से रूल को फॉलो कर रहा है कि A square plus two A B plus B square के रूल को फॉलो कर रहा है। यहाँ देखिए A square plus two A B plus B square के रूप का यह भी फॉलो कर लिया। इसका मतलब इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए का मान कितना है, ए है, तो ए के मान हम ए लिख देंगे, और प्लस बी का मान कितना है, नौ है, तो प्लस बी का मान कितना लिख देंगे, नौ। तो ए प्लस नाइन का होल स्क्वायर हो गया, क्योंकि यहाँ पर ए का मान हमारा ए आया है और बी का मान कितना आया है, नौ आया है। कैसे आया है, इस फार्मूला पे हम इसको तोड़ के बैठा करके देखे हैं तो आ गया है, ठीक है। ए प्लस नौ का होल स्क्वायर का मतलब इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, ए प्लस नौ का स्क्वायर का मतलब, स्क्वायर का मतलब होता है वर्ग, और वर्ग का मतलब क्या होता है कि इसको हम दो बार लिख सकते हैं, A plus nine into A plus nine. यह इसका जो आया यह फाइनली सर्वगुणनखंड का आंसर आया, ठीक है। और एक ऐसा भी रहेगा, यह देखिए यह इसका कंप्लीट हो गया, यह आपको इसमें अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा का क्या है, थ्री वाई स्क्वायर माइनस तीस वाई प्लस पचहत्तर, इसमें आप देखिएगा तो इसमें से आपको को, कोई भी ऐसा अंक नहीं दिखेगा जो अंक जो है क्या चीज़ को फॉलो करता हो, स्क्वायर के रूल को फॉलो करता है। यानी कि जैसे ए स्क्वायर तो थ्री वाई किसी का भी स्क्वायर नहीं होता है, प्लस बी स्क्वायर जो है तो यानी कि अंतिम में जो होता है बी स्क्वायर, तो यह प्लस में जो पचहत्तर है तो वह किसी का स्क्वायर नहीं होता है। तो ऐसे अंक में क्या होता है, ऐसे अंक में हम देखते हैं कि सर्वगुणनखंड इसमें कोई छुपा रहता है। इसमें देखिए तो तीनों में ऐसा कोई अंक है जो हमको कॉमन लेने वाला है। देखिए तो यहाँ पर तीन है, तीन है, तीन इसमें भी तीन कॉमन आ जाएगा क्योंकि दस तिहाई तीस होगा, इसमें भी तीन कॉमन आ जाएगा क्योंकि पच्चीस तिहाई पचहत्तर होगा। पाँच तो आएगा नहीं क्योंकि इसमें पाँच नहीं है, ठीक है। दो तो आएगा नहीं क्योंकि तीन और पचहत्तर जो है विषम संख्या है, यह दो से लगेगा नहीं। इसीलिए यहाँ से जब हम तीन कॉमा ले लेते हैं, तीन कॉमा ले लेते हैं तो कितना आ गया मेरा वाई स्क्वायर माइनस तीस वाई है ना, तो मेरा कितना हो जाएगा, तीन कॉमन आ गया, तीन से यानी कि भाग जब लग गया, कॉमन का मतलब होता है भाग, जब भाग लग गया तो कितना आ गया दस वाई, और प्लस पचहत्तर है तो प्लस दे देंगे, पचहत्तर में जब तीन से भाग लग गया तो कितना बचेगा पच्चीस, पच्चीस तिहाई पचहत्तर। और इस परिस्थिति में क्या हो जाएगा, इसका गुणनखंड जो हमारा हमेशा गुणनखंड के बराबर में जीरो छिपा हुआ रहता है, तो तीन को हम जीरो से गुना करके इसको हम जीरो कर देंगे, यानी कि तीन जब इस साइड में चले जाएगा, सॉरी जीरो से भाग हो जाएगा, तीन में जब जीरो से यहाँ से भाग होने के लिए चले आएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यह तीन को हम क्या कर देंगे, जब कॉमन ले लिए तो इसका अस्तित्व मिट गया, इसको हम मिटा देंगे, फिर भी कोई दिक्कत हमको आंसर में नहीं आएगा। अब क्या मेरा आंसर यानी कि क्वेश्चन आ गया कि वाई स्क्वायर माइनस दस वाई प्लस पच्चीस। अब इसको देखिए कि A square minus two A B plus B square के रूप का है, क्योंकि माइनस में है। दूसरा तीसरा का कोई भी गुणनखंड सर्व सर्वसामिका के कोई भी फार्मूला पर आपको ध्यान नहीं देना है, बीजगणित का कोई भी फार्मूला पर नहीं ध्यान देना है, अलजेब्रा के कोई भी फार्मूला पे नहीं ध्यान देना है, केवल यही दो गो फार्मूला पे रख, ध्यान रखना है। जब बीच में माइनस दे दिया तो इसका मतलब यह माइनस के रूल को फॉलो करेगा। तो वाई स्क्वायर किसका स्क्वायर होता है, वाई का स्क्वायर होता है, पल माइनस टू ए बी होता है ना, तो माइनस टू ए बी को बाद में लिखिए, पहले लिख लीजिए प्लस बी स्क्वायर होता है ना, तो प्लस बी का मान कितना, यानी कि कितना का स्क्वायर पच्चीस होता है, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाता है, तो यानी कि बी का मान पाँच होता है। तो माइनस टू इंटू ए का मान कितना हो जाएगा वाई, और इंटू बी का मान कितना हो जाएगा पाँच हो, तो पाँच हो गया, क्योंकि पाँच दूना दस वाई हो गया, ठीक है। बी, बी का मान यानी कि बीच वाला भी मेरा बराबर आ गया। अब देखिए क्या हो गया, इसका फॉर्मूला क्या निकल के आता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए का मान कितना हो गया वाई और माइनस बी का मान कितना हो गया पाँच, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया। ए माइनस बी का होल स्क्वायर करने का मतलब वाई माइनस पाँच का होल स्क्वायर करने का मतलब कि वाई माइनस पाँच जो है यह सेम अंक को हम दो बार लिख देंगे, इस प्रकार से यह आंसर आ गया। और इस प्रकार से आपको जो सर्वसामिका से जो इस प्रकार से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहेगा आप बना करके देखिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको ज़रूर बताएंगे। एक इसके आगे का स्टेप मेरा आएगा यानी कि गुणनखंड, डायरेक्ट रूप से जो गुणनखंड आता है उस गुणनखंड के चैप्टर को हम बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बीजगणित के भाग पर चलेंगे, यानी कि सर्वसामिका की भाग पे चलेंगे, ठीक है। तो आपको वीडियो अच्छा लग गया होगा तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि स्टडी से रिलेटेड कोई भी वीडियो हम आपको इस चैनल पे देते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।